हरीश रावत आईएनडीआई गठबंधन के, वो भी एक कांग्रेस पार्टी से हैं, समझदार व्यक्ति हैं और मैं समझता हूं कि उनको किसी भी सब्जेक्ट में बोलने के लिए सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती, पर पार्टी की अपनी मजबूरियां हैं, उस मजबूरी के साथ साथ अगर उनको उनको ये मोहर लगानी पड़ रही है क्योंकि वो ऐसा बोल रहे हैं, मुझे उनकी बातों से मुझे लगता नहीं कि उन्होंने दिल से ये बात बोली है, है ना। और हमारे पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे हैं, वो पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, उनको सोच समझ के बोलना आता है। वो बोलते हैं ऐसी नौटंकी जो है इन्हीं के इन्हीं के पल्ले जाने दो। मैं बोलूँ राशन भी मुझे मुफ्त का मिले और मैं आ, मेरे को नौकरी भी मुझे पहले मिले, ऐसा नहीं हो सकता। आपको जाति जनगणना जब होगी तो आपको ये भी आधार बनाना चाहिए, इसके आधार पे ही होगा कि भैया आपकी स्थिति क्या है।
News World India देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण।
और मैं हूं हरीश असवाल।
आज हम बात करने वाले हैं देश के विभाजन पर। अब आप ही पूछेंगे कि आज देश के विभाजन की बात क्यों हो रही है, ये तो बहुत साल पहले की बात है। वो इसलिए क्योंकि समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव स्वामी प्रसाद मौर्य, जिनका हमेशा से ही विवादों से नाता रहा है, उन्होंने एक बार फिर से विवादित बयान दे दिया है। दरअसल स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा है कि भारत और पाकिस्तान यानी कि बंटवारे के जिम्मेदार जिन्ना नहीं, वीर सावरकर थे। हरीश जी मेरे साथ मौजूद हैं। अगर बात की जाए देश के बंटवारे की, विभाजन की, तो इसको लेकर हमने हमेशा से ही ये सुना है कि जिन्ना जिम्मेदार है, जिन्ना जिम्मेदार है। कई बीजेपी के नेताओं से भी हमने सुना है। लेकिन आज देश के दो बड़े नेता, एक उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं हरीश रावत, वो भी इसी तरह का राग अलाप रहे हैं, और स्वामी प्रसाद मौर्य भी यही कह रहे हैं कि वीर सावरकर जिम्मेदार है, हिंदू जिम्मेदार है देश के बंटवारे के लिए।
काजोल, ऐसा है कि पहले तो आपने नाम लिया कि स्वामी प्रसाद मौर्य। स्वामी प्रसाद मौर्य अपने आप में उनको देखो, उनका व्यक्तित्व हमेशा दल बदलू व्यक्तित्व रहा है उनका, और उनको कितना सीरियस लेना चाहिए ये समझने की ज़रूरत है। बाकी हाँ, उनके बयानों से कितना फ़र्क पड़ता है और उनके बयानों को उनको ही समझाने की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और जनता को उससे ज़्यादा समझने की ज़रूरत है। पहले इन्होंने पिछली बार इलेक्शन लड़ा तो ये हारे। अगर इनके विचार इतने ज़्यादा अच्छे होते और जनता को प्रभावित करने वाले होते तो ये अपने विचारों से उनको कहीं ना कहीं अपनी तरफ कर लेते कैसे भी करके, पर इनके विचारों से कोई सहमति है नहीं। अब ये क्या है कि इनको पावर में रहने का नशा है, तो ये कहीं से भी अपने आप को पावर में रखने के लिए, या बोलते हैं कि आप अच्छा काम करके चर्चा में नहीं आ सकते तो कुछ ना कुछ शब्द ऐसे बोलो जिससे आप चर्चा में रहो। तो पार्टी में कुछ लोग इस प्रकार के इनके हैं कि जिससे कि पार्टी का नाम भी चर्चा में रहे और ये खुद अपने आप भी चर्चा में रहे। तो ये सिर्फ चर्चा में रहने के लिए उन्होंने कहा है। इनको आज़ादी का असली मतलब इनको पता नहीं है, और आज़ादी होती क्या है ये दुनिया को क्या समझाएंगे जब इनको इतिहास ही नहीं पता है।
हम्म।
चलिए, ये तो इनके, अब हरीश रावत के ऊपर आपने बात करी। हरीश रावत आईएनडीआई गठबंधन के, वो भी एक कांग्रेस पार्टी से हैं, समझदार व्यक्ति हैं और मैं समझता हूँ कि उनको किसी भी सब्जेक्ट में बोलने के लिए सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती, पर पार्टी की अपनी मजबूरियाँ हैं। उस मजबूरी के साथ साथ अगर उनको उनको ये मोहर लगानी पड़ रही है, क्योंकि वो ऐसा बोल रहे हैं, मुझे उनकी बातों से मुझे लगता नहीं कि उन्होंने दिल से ये बात बोली है, उनसे बुलवाया गया है कि ताकि आप कंट्रोवर्सी क्रिएट करते रहो। अब ये कंट्रोवर्सी जितनी भी हैं, जितनी भी कंट्रोवर्सी आज की डेट में आप देख रहे होंगे क्या है, आप या तो हिंदुओं के बाद बात हो रही है या इजराइल के ऊपर बात हो रही है, हमास के ऊपर बात हो रही है, तो समर्थन किसको है? इजराइल को। अगर बीजेपी ने इजराइल को समर्थन किया है तो इन्होंने हमास को समर्थन कर दिया। सही गलत की परिभाषा तो है ही नहीं यहाँ पर। अब आ जाओ कि इनको इलेक्शन टाइम पे ये सब चीज़ें क्यों करनी है, ये प्रोपेगेंडा क्यों करना है। ये प्रोपेगेंडा का कारण है कि आप हिंदुओं का वोट शेयर देखोगे तो 43 परसेंट फोर्टी फोर परसेंट के आसपास वोट शेयर है पूरा, और इसी प्रकार से बाकियों का वोट शेयर देखोगे तो कम आएगा।
हम्म।
और मैं मुसलमानों का वोट शेयर देखेंगे तो शायद पंद्रह पंद्रह परसेंट के आसपास आता है, और अन्य जातियां मिला मिला के तो बीजेपी से वो थर्टी नाइन परसेंट के आसपास कहीं टिकते हैं। तो सरकार बनती है बीजेपी की फोर्टी थ्री परसेंट पे। अब हिंदू वोट एक ऐसा वोट हो गया है जिसमें कि अगर आप देखें कि हिंदुओं को ब्रेक करना बड़ा मुश्किल है। ये I N D A गठबंधन समझ चुका है कि हम यहाँ सेंधमारी नहीं कर सकते। अब सेंधमारी करने के तरीके चक्रव्यूह तैयार किया गया। चक्रव्यूह के अंदर क्या है, हिंदुओं को हिंदुओं के खिलाफ लड़ा दो। अब वो लड़ेंगे कैसे? जाति गण, जो जाति जनगणना की बात हो रही है, जाति जनगणना क्या है भाई? आपको पता है मुस्लिम वोट तो इतने हैं, वो हिंदुओं की तरफ कभी भी नहीं जाएंगे। वो ज़्यादा से ज़्यादा मुस्लिम कैंडिडेट को लेकर या कांग्रेस को लेकर या सपा को लेकर तीन तीन चार जगह ही बटेंगे। तो अल्टीमेटली जो गठबंधन है तीन चार जगह बटे भी तो घर ही आएंगे इनके, तो वहाँ तो ये सेफ गेम खेल रहे हैं। अब आते हैं कि ये हिंदुओं के वोट के ऊपर इनको सेंधमारी कैसे की जाए। ये तो एकजुटता है, फोर्टी थ्री फोर्टी फोर परसेंट का वोट शेयर है, तो इसको तोड़ने का तरीका इन्होंने ढूंढा कि जाति जनगणना की बात की जाए और हिंदुओं को इनको जातियों के अंदर ही बांट दिया जाए। अब मैं बोलूँ कि ब्राह्मण और ठाकुरों के वोट कितने हैं? दस से बारह परसेंट। बाकी के अन्य जातियां हैं, जैन हैं, बुद्धिस्ट हैं, क्रिश्चियन हैं,
जिसमें ओबीसी का सबसे ज़्यादा परसेंटेज है।
तो इसीलिए ये बांटने की बात की, इसीलिए इस चीज़ को बीजेपी इससे बचती हुई नजर आ रही, क्योंकि उनको पता है कि हमने एकजुटता जो इकट्ठी करी है इतने सालों में वो ब्रेक ना हो जाए, और इनको पता है कि इसको तोड़ दिया तो हमारी सरकार आराम से बन जाएगी। तो ये सारी की सारी समीकरण जितने जाति जनगणना को लेके ही है, और जातियों को तोड़ना, हिंदुओं को तोड़ना सबसे ज़्यादा आसान माना जाता है, हिंदू आपस में ही टूट जाते हैं, तो इन लोगों ने ये पकड़ लिया है। तो इसलिए इस तरह की बयानबाजी जो हो रही है वो इस ये कारण से।
लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस का जिक्र अब 2023 में, क्योंकि 2024 में लोकसभा चुनाव है, अब करना सबको पता है, सबने इतिहास पढ़ा है कि बंटवारा कैसे हुआ, क्यों हुआ। अब जाकर ये आरोप प्रत्यारोप करना, कभी ऐसी आपने भी इतिहास पढ़ा है, मैंने भी पढ़ा है, इतिहास में क्या ऐसी आवाज़ कभी भी हुई है कि हिंदुओं ने मांग की थी कि हमें हमारा अलग से देश चाहिए? साफ कहा गया था कि जो मुस्लिम है भारत में रहना चाहते हैं वो भारत में रहें।
वो कुछ नहीं है। मैं फिर आपको फिर से बोलूँगा कि स्वामी प्रसाद मौर्य जी की उम्र लगा लीजिए और आज़ादी की उम्र लगा लीजिए।
हम्म।
आज़ाद उनसे पहले ही हो गया था, वो पैदा बाद में ही हुए हैं और हम भी बाद में ही पैदा हुए हैं, तो हमने भी इतिहास ही पढ़ा है और उन्होंने भी इतिहास ही पढ़ा है। अब इतिहास को तोड़ मोड़ने की जो कोशिश कर रहे हैं और एक भड़काऊ बयानबाजी जो कर रहे हैं, उनको उनका ज्ञान भी चेक करा लिया जाए और कितने पढ़े लिखे व्यक्ति हैं वो भी चेक करा। ठीक है, आप एक नेता बन गए हो, इसका मतलब ही नहीं कि आप कुछ भी बोलोगे।
लेकिन देश की राजनीति में हर बार हर तरीके से सिर्फ सनातन को टारगेट करना, हिंदुओं को टारगेट करना, ये कहाँ तक सही है? कभी वो रामचरितमानस को बोलते हैं, कभी कहते हैं कि सनातन हिंदू जो शब्द है वो एक फारसी शब्द है और जिसका मतलब नीच होता है। आप क्या करने की कोशिश कर रहे हैं?
उनको वो भी एक हिंदू समाज से ही आते हैं और हिंदू समाज में अगर वो बोलें अपने आप को, अगर वो अपने आप को भी हिंदू समाज से अलग समझ रहे हैं तो अपनी जाति बता दें कि वो कौन सी अलग डेफिनेशन है उनकी जातियों की।
हम्म।
तो फारसी हैं कि कहाँ से हैं या मिक्स हैं, वो वो ही बता सकते हैं, क्योंकि उनको इतना ज्ञान हो गया है। अगर मान लो कि वो हिंदुओं को बांटने की जो बात कर रहे हैं, तो ये ये देश की समस्या बहुत बड़ी है। इन चंद मुट्ठी भर राजनेताओं के चक्कर में हम अपने देश के एकजुटता को तोड़ रहे हैं और उसको समझने की जगह इनकी बातों में जो कुछ लोग आ जाते हैं वो गलत हो जाता है। तो ऐसे बयानबाजी जब भी हुई है, वोट शेयर पे फ़र्क पड़ा है, पर अब उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2023 तक की बात करेंगे तो स्वामी प्रसाद जैसे मौर्य लोगों के लिए जगह अब नहीं है। 2023 और 24 में तो जगह बिल्कुल नहीं है इनको, इनकी गलत। इसमें इस बारी अगर आप देखेंगे कि कितने युवा अब वोटर बन के आए हैं, तो आपको लगता है कि वो इन, इन लोगों से इन्फ्लुएंस होंगे कहीं पे भी?
लेकिन वो कहते हैं ना कि अभी जो जिस तरीके से सोशल मीडिया पर चीज़ें चल रही हैं, सनातन को लेकर हमने पहले देखा है दंगे, ये बहुत ज़्यादा हो रहा है। और अब जो ये इजराइल और हमास वाली चीज़ें आ गई हैं, हमारे देश से हमास के लिए आवाज़ उठ रही है, आ, कुछ मौलाना आवाज़ उठा रहे हैं कि नहीं हम तो हमास के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार हैं।
पर मैं इसमें आपको बताऊं, इसमें मैं योगी आदित्यनाथ जी को बड़ा सही मानता हूँ। उन्होंने एक अभी अपना एक इंस्ट्रक्शन भेजा है, उसमें ये बताया है हमास के जो भी सपोर्टर हैं, अगर उन्होंने कोई इस तरह की उल्टी सीधी बात करी जिसके कारण कोई दंगा भड़का, उनकी खैर नहीं।
हम्म। हाँ, बिल्कुल साफ कह दिया उन्होंने।
साफ कह दिया। ये होती है लीडरशिप।
उन्होंने ये नहीं कहा कि किसका नाम, आप बोला अपने दायरे में रहिए और दायरे से बाहर आके अगर आपने कोई हरकत करी तो आपके खिलाफ एक्शन होगा।
लेकिन ये देश के भविष्य के लिए गलत है जो कुछ देश में हो रहा है। स्वामी प्रसाद जैसे लोग जो हैं वो इस तरह की बयानबाजी करते हैं, युवाओं को आप बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए, अगर मैं अर्बन एरियाज़ की बात करूं, बड़े-बड़े महानगरों के शहरों की बात करूं, तो यहाँ तो लोग ठीक है समझदार हैं, बैलेंस करना जानते हैं, डिफरेंस करना जानते हैं, लेकिन गांव देहात में आज भी लोगों को उतनी समझ नहीं है कि इन सब टॉपिक पर कि हमास क्या है, कि मुस्लिम लीग क्या है, ये नहीं समझ पाते। उनके नेता जो उनके द्वारा चुने गए हैं वो किस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं वो उन्हें ही सच मान लेते हैं।
वो बिल्कुल है, उनको सच मान लेते हैं, बट अब वो समय नहीं है कि इनको सच मान लें। इनका हर्ष आपने देखा है पिछले इलेक्शन में, ये कोई आप, आप इनसे, इनसे कोई, मैं इनका एक, बल्कि इनकी खुद एक रैली कवर की थी मैंने, और जिस जगह ये रैली कर रहे थे उसके जस्ट बगल में मैं एक स्कूल में, मैंने इनकी रैली कवर ना करते हुए स्कूल को दिखाया, और स्कूल को दिखाया, उसकी अर्थव्यवस्था को दिखाया। जिस क्षेत्र से ये आते हैं वहाँ स्कूल की हालत बहुत ख़राब थी, वहाँ बैठने के लिए बेंच नहीं थे। जब हमने इनसे सवाल पूछा तो ये भागते नजर आए थे। तो ये हालत है इनकी।
और यहाँ पे
स्वामी प्रसाद मौर्य की अगर आप बात करें तो इनकी हालत इस प्रकार की है, इनके पास जवाब नहीं है। ये रटे रटाए घर से चार शब्द आते हैं कि आज मुझे हिंदुओं को किस तरह से घेरना है ताकि लोग मेरा नाम लें, ताकि मैं जिंदा रहूं, जिंदा रहना, हेडलाइन पे बने रहे।
बेसिकली हेडलाइंस पे बने रहने के लिए तमाम चीज़ें होती हैं।
हम्म।
लेकिन समाजवादी पार्टी, देखिए I N D I A का गठबंधन भी है और उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो बहुत बड़ी पार्टी है। समाजवादी पार्टी हमेशा से ही, पहले भी जब रामचरितमानस को लेकर या इस शब्द को लेकर, हिंदू शब्द को लेकर, तो स्वामी प्रसाद मौर्य को लेकर उन्होंने एकदम अखिलेश यादव मुखर है, लेकिन बोलते नहीं है, बचते हैं।
तो उनको पता है ना, उनको अखिलेश को, अखिलेश पढ़ा लिखा व्यक्ति है, है ना, और हमारे पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे हैं, वो पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, उनको सोच समझ के बोलना आता है। वो बोलते हैं ऐसी नौटंकी जो है इन्हीं के, इन्हीं के पल्ले जाने दो।
पर इतना बड़ा पद ऐसे व्यक्ति को देना, महासचिव, राष्ट्रीय महासचिव,
मजबूरी, मजबूरी है उनकी, अब क्या करें। उनको, उनको लगता है कि भाई वोट शेयर है कुछ, इनके, इनके इन्फ्लुएंसर हैं, ये इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, वोट तो रखा हुआ है। बाकी इनके, इनको कभी कवर अप करते हुए नज़र नहीं आए होंगे वो, कभी नहीं, कभी कब।
कभी ऐसा रहा ही नहीं है कि वो इनके पक्ष में या पार्टी से किनारा।
हम्म।
इससे पहले भी हमने देखा है कि I N D I A का जिक्र हम करते हैं क्योंकि बात उठ जाती है। इससे पहले उदयनिधि स्टालिन पर भी हमने चर्चा की थी, ए राजा पर भी हमने चर्चा की थी। ये लोग ऐसा लग रहा है कि सनातन को टारगेट करने के पीछे पड़ गए हैं। क्या ये चाहते हैं, क्या ये करना चाहते हैं, अभी बिल्कुल समझ से परे है कि चाहते क्या है। खुद हिंदू हैं, फिर हिंदुओं को टारगेट करना है।
ये देखो, नेता की कोई जाति नहीं होती। नेता सबसे बड़ी बात है ये बिना जाति का होता है, इसकी जात ही नेता है। ये नेता के अपनी कुर्सी के लिए कोई भी जात को अपना टारगेट कर सकता है, कुछ भी कर सकता है। अब मैं फिर बोलूँगा कि जनता को समझने की फिर से ज़रूरत है कि ऐसे लोगों के बयान को अगर मैं बोलता हूँ एक लाइक भी ना देना तो बेटर होगा। और ऐसी ऐसों की अगर मैं अपने भाइयों से बोलूँगा, पत्रकार भाइयों से, ऐसों की तो मतलब प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं करनी चाहिए।
लेकिन कुछ मौलाना तो खुश होते हैं इस तरह की बयानबाजियों से।
अब मौलाना क्यों खुश होते हैं ऐसी बयानबाजी से? उनको लगता है कि उनके जी पे ठंडक पड़ गई है इस तरह की बयानबाजी से, उनको लगता है कि कोई तो हमारे हमारी बात कर रहा है। वरना मौलाओं मौलानाओं की हालत भी आपने देखी होगी अब की बारी कि वो भी संस्कृत पढ़ने पे मजबूर हैं, ठीक है।
हम्म।
और अच्छी बात है, उनको दोनों भाषाएं आनी चाहिए, संस्कृत भी आनी चाहिए तो उर्दू भी आनी चाहिए। टी
इसको ऐसे भी ज़रा समझ लेते हैं कि एक तरफ तो हम कहते हैं कि हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग कभी बीजेपी ने कही नहीं है कि हम इसे हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं। आरएसएस का यहाँ मैं जिक्र नहीं करूँगी, लेकिन देश में से आवाज़ उठती है कि इसे हिंदू राष्ट्र बनाना चाहिए। एक तरफ जो हमारे अल्पसंख्यक, मैं अल्पसंख्यक नहीं कहूँगी, अच्छी खासी आबादी है, लेकिन ये लोग कहते हैं कि हिंदू राष्ट्र बन ही नहीं सकता है क्योंकि हम लोग भी यहाँ पर रहते हैं।
बाईस करोड़ की आबादी है,
तो फिर अलग, अगर हर किसी को अलग अलग, किसी को खालिस्तान चाहिए, किसी को अलग से हिंदू राष्ट्र चाहिए, किसी को अलग से अपना देश चाहिए,
अभी 2024 तक ही चाहिए सबको, ये ये छः महीने ही चाहिए, छः महीने बाद सब भूल जाएंगे, किसी को कुछ नहीं चाहिए फिर। यही तो समझने की ज़रूरत है, ये छः महीने में ही इनको सब कुछ चाहिए। खालिस्तान भी बनाना है, आप अगर बात करो इनको तो हिंदू राष्ट्र भी अभी बनाना है, और इनको हमास को भी अभी सपोर्ट करना है, जातियों के ऊपर भी अभी बात करनी है। इन सब से पूछो कि भैया ठीक है, लिख, noted, everything is noted now, ये सारी चीज़ें हैं। अब आ जाओ, जो तुमने काम किया उस पर भी बात कर लें, उसका जिक्र कहीं नहीं है।
उसका जिक्र तो कहीं
आप अपोजिशन में थे, विधानसभा में बैठे, आपने कुछ काम किया? आपने अगर काम किया तो बताओ, आपने कोई गलत हुआ तो उसको रोका है तो बताओ। तो वहाँ तो कुछ नहीं है, वहाँ तो सब में साथ में चाय पीते हैं। तो ये सब जो है ना, ये ये दोहरा चरित्र जो है ये चलेगा नहीं। और अगर हिंदुस्तान है, हिंदू हिंदुस्तान मतलब हिंदू हिंदू राष्ट्र है ऑलरेडी, ऐसा नहीं है कि हिंदू राष्ट्र नहीं है, इसको बनाने की ज़रूरत नहीं है। अब प्यार प्रेम से सब रह रहे हैं तो रहने दो। इन लोगों को, नेताओं से पूछना चाहिए कि भाई क्यों, कि तुम्हारे बयानबाजी से होने क्या वाला है वैसे। पर कुछ लोग भड़क जाते हैं इनकी, कुछ लोग, एक तबका है जो भड़क जाता है इन लोगों के।
कुछ एक तबका है जो भड़क जाता है और जिसकी वजह से हम सोशल मीडिया पर भी देखते हैं और ज़मीनी स्तर पर भी देखते हैं कि दंगों जैसे हालात हो जाते हैं। लेकिन जैसे स्वामी प्रसाद मौर्य ने बयान दिया है, आपने जाति की बात की, जातीय जनगणना की, ये जाति को टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं, हिंदुओं को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, इधर बीजेपी इसको एकजुट करने की कोशिश कर रही है। जातीय जनगणना क्या ये सही वक्त है ये करवाने का, जो मांग उठ रही है विपक्षों द्वारा?
जाति जनगणना हो कहाँ पाएगी अब?
हम्म।
आप देखिए, मांग करने से कुछ नहीं होगा, उसके लिए समय चाहिए। उसके लिए ऐसा नहीं है कि या तो फिर 2011 वाला लागू कर दें,
विपक्ष ये कहते हैं कि 2011 के हिसाब से आप देख लीजिए,
वो उसके हिसाब से देख लीजिए, तो वो पॉसिबल है नहीं, अब समय इतना बचा नहीं है, तो अननेसेसरी की डिबेट्स हम जाति जनगणना के ऊपर करें और उस वो मुद्दा ही नहीं है। हमें आ, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर पे बात करनी है, शिक्षा पे बात करनी है, रोजगार पे बात करनी है, महंगाई पे बात करनी है, आगे कैसे होगा हमारे देश, हमारा देश कैसे उन्नति करेगा, इन पे बात करनी चाहिए थी। जिस तरह से अपने अपने एजेंडा लेके इनको सामने आना चाहिए था कि भाई ये पिछली सरकारों ने ये काम किया था, हमारी स्ट्रेटजी ये है, अगर आप लोग हमें सपोर्ट करते हो तो हमारी स्ट्रेटजी ये होगी।
तो पर्सनली मैं आपसे, हाँ,
जैसे बीजेपी, मैं मैं फिर बात कर दूंगा, बीजेपी ने जैसे कहा था कि 370 हटाएंगे, राम मंदिर बनाएंगे, महिला आरक्षण लाएंगे, उन्होंने कर दिया ना, उन्होंने जो लिखा था वो कर दिया। आप भी इसी तरह से कुछ आओ। आपने कहा महिला आरक्षण तो हमारा बिल था, पास क्यों नहीं किया? राम मंदिर आपका मुद्दा था, आपने क्यों नहीं बनवाया, आपने क्यों नहीं फाइट किया?
वो डर होता है कि हमारे वोट, हाँ, हमारे वोटर्स ना कट जाए।
ये कांग्रेस, राम मंदिर कोई बीजेपी का एजेंडा नहीं था, बीजेपी का एजेंडा कभी भी नहीं था।
हम्म।
कांग्रेस के टाइम से राम मंदिर की बात हो रही है, तो ये कभी भी ऐसा नहीं था। अब इंफ्रास्ट्रक्चर अगर इन्होंने 10 सालों में किया है तो अच्छी बात है, किया है, आप इसे अप्रिशिएट करें, अगर ख़राब किया है तो बताएं।
अच्छा, मैं आपसे पर्सनली पूछूं तो जातीय जनगणना क्या बहुत ज़्यादा ज़रूरी है? एक तरफ आप कहते हैं कि इससे ये पता चल जाएगा कि ओबीसी हो, एससी हो, एसटी हो, इनको कितने अधिकार मिल रहे हैं, कितना इनका ला, इन्हें लाभ मिल रहा है, वो पता चल जाएगा। जब सरकार ऑलरेडी इन्हें सारी चीज़ें दे रही है, अगर आप अभी माइक लेकर निकल जाएंगे तो बता देंगे कि हाँ हमें क्या-क्या मिला है, चाहे वो प्रधानमंत्री आवास योजना हो, चाहे वो उज्ज्वला योजना हो, और चाहे वो कोई भी योजना हो, लाभ मिल रहा है, तो फिर ज़रूरत क्या है?
जाति जन, मैं वही बोल रहा हूँ, जाति जनगणना की ज़रूरत है नहीं। जितने भी लाभ हैं ये सब उठा चुके हैं और उठाते भी रहे हैं और उठाते रहेंगे। मैंने पिछले प्रोग्राम में भी कहा था कितने टैक्स पेयर हैं इनमें से, टैक्स पेयर तो कोई भी नहीं है। जितने भी लाभ हैं ये नॉन टैक्स पेयर्स के लिए हैं और सब उठा रहे हैं, इसमें मुस्लिम हो, कोई भी, कोई भी जाति हो। और जब भी ये योजनाएं हैं, योजनाओं में कहीं नहीं लिखा हुआ कि मुस्लिमों के लिए ये योजना है या हिंदुओं के लिए ये योजना है या हिंदुओं में इतनी जातियों के लिए ये योजना है, ऐसा कहीं नहीं है। वो समान योजनाएं हैं सबके लिए और सबका फ़ायदा सब लेते हैं। तो जातियों का, जातियों का जाति जनगणना होनी चाहिए, मैं बोल रहा हूँ बिल्कुल होनी चाहिए। उसका, उसका एडवांटेज भी होने चाहिए ना। फिर मान लो मैं एक जाति को आता हूँ और मैं आज सक्षम हूँ, तो मुझे वो कंटिन्यूटी में नहीं मिलना चाहिए ना, फिर मुझे वो रिजर्वेशन नहीं मिलना चाहिए, मेरा वो रिजर्वेशन वहीं ख़त्म हो जाना चाहिए, आर्थिक स्थिति के आधार पर होना चाहिए।
हम्म, बिल्कुल, वो रिजर्वेशन आर्थिक स्थिति के आधार पर होना चाहिए।
अब मैं तो घूम रहा हूँ बड़ी गाड़ियों में और मुझे चाहिए वाइट कार्ड, मैं बोलूँ राशन भी मुझे मुफ्त का मिले और मैं आ, मेरे को नौकरी भी मुझे पहले मिले, ऐसा नहीं हो सकता।
हम्म।
आपको जाति जनगणना जब होगी तो आपको ये भी आधार बनाना चाहिए, इसके आधार पे ही होगा कि भैया आपकी स्थिति क्या है, आप कितना टैक्स भरते हैं, क्या है, सारी चीज़ें सब उस आधार पर होनी चाहिए, तब जाके हम प्रॉपर जातिगत जनगणना का लाभ लोगों तक पहुंचा पाएंगे।
तो बेसिकली हमें समझना है कि इस तरह की जो बयानबाजी हो रही है, जैसे स्वामी प्रसाद मौर्य कह रहे हैं, ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ लोगों का ध्यान भटकाने की कोशिश है। चाहे वो बात हिंदू धर्म की कर ले, चाहे मुस्लिम धर्म की कर ले, बार बार एक ही चीज़ का राग अलापना जनता समझ चुकी है। जनता को पता है कि उनके लिए क्या सही है और क्या गलत है। इस तरह से हिंदुओं को जातियों में बांटने की कोई आवश्यकता फिलहाल नहीं है। तो हमें समझना है कि आप वोटर हैं और वोट आप किस तरीके से किस किन लोगों को कर रहे हैं जो कि ऐसे बातें फैला रहे हैं, हिंदू मुसलमान कर रहे हैं, या फिर जो आपके लिए काम कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी वर्ग के लिए काम कर रहे हो।
तो जैसा कि काजोल ने बताया और हम लोगों ने डिस्कस भी किया इस चीज़ को, तो जाति जनगणना भी ज़रूरी है, पर उसका एक आधार होना चाहिए। और इस तरह के बयानबाजी जब भी होती है, नेता का काम है बयान देना और नेता की कोई जाति नहीं है, इस बात को भी जनता को समझने की ज़रूरत है। और इसी प्रकार से आप अपना ध्यान रखें और अपने अधिकारों का ध्यान रखें, तभी हम किसी मुकाम पे पहुंच सकते हैं। इन बयानबाजियों से हम किसी मुकाम पे पहुंचेंगे, मुकाम पे पहुंचने वाले सिर्फ नेता होंगे और हम सब एक साइड खड़े मिलेंगे। तो आप अपना ध्यान रखें इस प्रकार से।
और comment करके ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा और आगे किन टॉपिक्स पर हम वीडियो बनाएं, ये भी ज़रूर हमें सुझाव भेजें। और हाँ, News World India ऐप ज़रूर डाउनलोड करें।
तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।